प्रकृती जिसमें समाहित हरे भड़े पेर पौधे, कलकल करती नदिया, जहरने, बदलते मौसम, नीला आस्मान, पंच्छियों की जहचहाट, मनुष, जीव जन्तु, आदी सभी परसपर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। परन्तु, आदनिक जीवन में मनुष की बड़ती महत्वकान चाओं के कारण, प्रकृती के साथ बहुत खिलबार होता जा रहा है, और जिसके परियाम सरूप, प्रकृती का संतलन बिगरने लगा है। बड़ती जीवन सेली, वाता वर्ण में प्रदूक्शन के कारण, मनुष, बिभिन साररिक दोसों तथा गंभीर बीमारियों से ग्रसित होता जा रहा है। जिस मनुष की आयू पहले सौ से एक सो बीस साल हुआ करती थी, आज वह घटकर पचास से साथ साल हो गई है, जिसका सीधा संबंद, असंतलित खानपान पर बदलती जीवन सेली है। पर क्या दुबारा पून मुप से स्वस्त तथा दीग जीवन आयू प्राप्त की जा सकती है। तो जवाब है हाँ, क्यूंकि प्रक्रती ने हमें अपने अनमोल खजाने में से एक ऐसा तोफा दिया है, जिसके उप्योग से हम दुबारा से स्वस्त तथा गंभीर बिमारिय उसे निजात पा सकते हैं, और उसका नाम है सी वक्थॉर्ण, जिसे हेमालिया बैरी भी कहा जाता है, सी वक्थॉर्ण हेमालिय की ओची बगठोर परभीरी पहारियों पर पाया जाने वाला एक ऐसा पौदा है, जिसकी जणे जमी से 200 फीट नीचे तक जाती है, इसी के निया में उपस्तित सभी बौदों से उच इस्थान प्राप थे, हमारा परोजी मुल्क चीन आज भी सी वक्थॉर्ण पर रिसेच कर रहा है, तथा इसके फायदों का लाब ले रहा है, चीन के ओलंपिक खलाणियों की डाइट में भी इसको स्पेसल महत्व दिया गया है, आपको जाने के हैरानी होगी कि रूज के अंतरिक बेभाग ने, असी के दस्तक में अपने अंतरिक शयातियों को सप्लीमेंट के तोर पर सी बक्थॉर्ण से बने निर्वित पदार्तों का सेवन कराया था, ताकि उर्जा की कमी ना हो सके, और वो विक्रण से बस सके, सी बक अत्ता, फल, फल के अंदर का बीज, काटे, सभी उपयोगी है, सी बक्थॉर्ण अत्थदिक एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी एजिंग, एंटी कैंसर, एवं एंटी डिसीजिस है, इसको बिटामिन निर्ज का भंडार कहा जाता है, सी बक्थॉर्ण में संत्रे से 12 गुना ज़्यादा पिटामिनी ही, सभी प्रिकार के फलों से ज़्यादा पिटामिनी ही और जिंसिंग से 5 गुना ज़्यादा SOD पाया जाता है, इनी गुर्णकारी तत्वों की वजह से सी बक्थॉर्ण की और एक वैल्यू 72,000 से भी ज़्यादा है, सी बक्थॉर्ण में सभी विमारियों से बचने में लाबदाय गठक है, सी बक्थॉर्ण बहुत अच्छा एंटी ओक्सिदेंट होता है, आपने कई बार टीवी पर दवाईयों पर कैप्सूल्स पर लिखा हुआ देखा होगा कि रिच इन एंटी ओक्सिदेंट इसका मतलब है इसमें एंटी होने लगता है, ओक्सिक्रणे की इस करिया से कुछ बैक्टिरिया पैदा होते हैं जिने फ्री रेडिकल्स कहा जाता है, कम संख्या में फ्री रेडिकल्स हमारे सरीर के लिए लाबतायक हैं और सेल्स के बनने में मददकार हैं, लेकिन आधिक संख्या में यह फ्री रेडिकल सरी के अंदर उपस्तित स्वस्त सहल के मॉलिकूल से रियक्ट करके इन्हें नश्ट करना सुरू कर देते हैं तथा जिसके परिणाम सरूप डायबिटीज, कैंसर, ही डिजिसिस तोचास से रेटिट समस्याइं पैदा होने लगती हैं बता यह हमारे कारकरने की छंदा पर भी नेगटिब प्रभाव डालते हैं एंटी ऑक्सिडेंट इन फ्री रेडिकल्स दिक्रिया करके इन्हें समाप्त कर देते हैं और हमें कई घातक रुकों से बचा लेते हैं आएए दोस्तों जानते हैं हमारे देश के मानने प्रधान मंत्री श्री नरेन मुंद्री जी सी बक्थोन के बारे में क्या कहते हैं सी बक्थोन का उदान देता है आप सभी सी बक्थोन के बारे में जानते होंगे लगदात शेत्रे में पाए जाने वाला ये प्लांट माइनस 40 से प्लस 40 डी सेंट्रिगेड में कठोरतम तापमान को सहर करने की ताकट रखता है चाहे जितना सूखा हो ये अपने आप खलता फुलता है इसके आउशदिये गुणों का जिक्र आठी भी सदी में लिखे गए तिबबती साहिते पे भी मिलता है देश और विदेश के कई आधुनिक रिसर्स संस्तानों ने इस सीबक्थोन को बहुत ही मुल्यवान माना है ब्लाड पेशर की समझेया हो बुखार हो, ट्यूमर हो, स्टोन हो, हल्कसर हो या फिर सर्दी खासी हो सीबक्थोन से बनी अनेक तहर की दवाईया इन में लाब देती है एक स्टडी के मताबिक दुनिया में उपलब्द सीबक्थोन में पूरी मानव जाती की बिटामिन सी की जरुद अकेले ही पूरी करने की शंता है इस अग्रिकल्टर प्रोड़क के बैल्यू एडिशन ने तस्वीर बदल दी है सीबक्थोन का उस्तवाल अब हर्बल्टी में जैम, प्रोटेक्टिव ऐल, प्रोटेक्टिव कीम और हेल्थ डिंक में भी बहुत बड़ी मात्रा में हो रहा है तो दोस्तों, अब तो आप जान ही गए होंगे कि सीबक्थोन, कितना उप्योगी, वा चमतकारिक पौधा है और जिसने निर्मित पदार्तों का सेवन करने से आप सभी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं और दीर गायू ततस्वस्त जीवन जी सकते हैं तो दोस्तों, तेर किस बात की, अगर बीमारी आने से पहले ही उसकी दवा ले ली जाए, तो सरी के साथ धन समय की भी काफी बचट होती है और दोस्तों, हमें बताते हुए आपको बहुत खुशी हो रही है कि OTM आपके स्वस्त बादीर की जीवन आयों के लिए सीब अक्थोन से निमित महतपूर्ण उत्पात लाने जा रही है तो दोस्तों, आईए और OTM के मध्यम से लाए जाने वाले इन प्रोड़क्स का इस्तमाल कर अपने जीवन को सस्त बाउत्तम बनाने की दिशा में आगे बढ़े धन्यवाद